सोचो आप रात को चैन से सोए और अगले दिन एक शोर के बीच आपके सर पर एक बड़ा सा बॉम्ब फटा जिसने आपके सपनों को चूर चूर कर दिया, आपको डिप्रेशन में डाल दिया, आपकी सालों की मेहनत चंद लम्हों में बर्बाद हो गई और आपके परिवार की जमा पूंजी जो उन्होंने आपकी पढ़ाई के लिए खर्च की वो वेस्ट हो गई। तो सोचिए इसे देखकर आपका क्या रिएक्शन होगा। ठीक ऐसा ही कुछ हुआ NEET के बच्चों के साथ।
मेरा भी बच्चा इसमें पैसे पर नहीं हुआ बच्चे।
इतने साल से पेपर चल रहा है, अचानक पहले ही साल ऐसा कैसा होता है कि इतने सारे सेंटर में टाइम लॉस हुआ, सबने पिटीशन फाइल की।
सारे स्टूडेंट के साथ जो अन्याय हुआ है, NTA इस पर अब तक चुप क्यों है?
आखिर कब तक छात्रों के भविष्य के साथ इसी तरीके से खेला जाएगा, इस वक्त का सबसे बड़ा सवाल।
4 जून को जब लोकसभा इलेक्शन का रिजल्ट आया, उस शोर के बीच चुपचाप NTA NEET का रिजल्ट रिलीज कर देती है।
मंगलवार को NEET 2024 के नतीजों की घोषणा के बाद से ही National Testing Agency NTA पर सवाल उठ रहे हैं।
पहले ये रिजल्ट 14 जून को आना था, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि NTA को ये रिजल्ट बिना किसी एक्सप्लेनेशन के 10 दिन पहले ही रिलीज करना पड़ा। इस रिजल्ट के अंदर बहुत सी प्रॉब्लम्स थी जिसे देख टीचर्स और स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा शॉक्ड रह गए और उन्होंने इसके अगेंस्ट सोशल मीडिया पर प्रोटेस्ट स्टार्ट कर दी। NTA पर भी यहाँ फ्रॉड और paper leak के allegations लगाए गए। इस एग्जाम में हमें 67 टॉपर्स देखने को मिले जिनको 720 में से पूरे 720 मार्क्स मिले, यानी कि फुल मार्क्स मिले, जो आज से पहले कभी नहीं हुआ। और सबसे शॉकिंग बात यह थी कि एक ही सेंटर से 6 टॉपर्स निकल कर आए। एग्जाम से पहले पेपर लीक्स की खबर आना, पटना पुलिस के द्वारा 13 लोगों को paper leak करने के जुर्म में अरेस्ट करना, ये लोग 30 से 50 लाख रुपए चार्ज कर रहे थे हर एक स्टूडेंट से paper leak के लिए। गुजरात में भी एक रैकेट को अरेस्ट किया गया जो 10 लाख रुपए हर एक स्टूडेंट से ले रहा था पेपर में हेल्प कराने के लिए। और कुछ बच्चों के मार्क्स तो ऐसे आए जो मैथमेटिकली पॉसिबल नहीं है। ग्रेस मार्क्स के नाम पर रैंक इन्फ्लेशन हुआ और इस बात पर जब NTA ने सफाई दी तो इनका झूठ सामने आया और शक और ज्यादा गहरा हो गया। अगर आप इस साल की टोटल गवर्नमेंट मेडिकल सीट्स को देखोगे तो ये सिर्फ 55,648 थी और लगभग 25 लाख बच्चों ने इस साल NEET के लिए अप्लाई किया था। और अगर आप दिल्ली के एम्स कॉलेज की सोचो तो सिर्फ वहां पर 72 सीट्स ही हैं। तो जरा सोच कर देखिए कॉम्पिटिशन कितना ज्यादा हाई है। हमारे इस देश के अंदर डॉक्टर बनना हर मिडिल क्लास का सपना होता है। इस सपने को पूरा करने के लिए पेरेंट्स अपनी जमा पूंजी खर्च कर देते हैं और साथ ही घर गहने सब गिरवी रखकर अपने बच्चे को एक अच्छे इंस्टीट्यूट में कोचिंग दिलाते हैं और बच्चे भी दिन रात मेहनत करते हैं। पूरे परिवार के लिए ये सिर्फ एक एग्जाम नहीं होता, ये एक उम्मीद होती है जो उन्हें गरीबी से निकालेगी। पर जब देखने को मिले कि चंद पैसों के लिए आपके सपनों के साथ खेला जा रहा है तो उन बच्चों का पढ़ाई से बिल्कुल विश्वास उठ जाता है, क्योंकि यहाँ कुछ लोग चंद पैसों के लिए लाखों बच्चों की जिंदगी को अंधकार में डाल देते हैं। बच्चे इतने डिप्रेशन में चले जाते हैं कि वो अंदर से टूट जाते हैं। और यहाँ बात सिर्फ NEET की नहीं है, पूरे एग्जामिनेशन सिस्टम की है। पिछले 5 सालों में पेपर लीक्स के करीब 41 केसेस हो चुके हैं और इससे करीब 1 करोड़ 40 लाख स्टूडेंट्स की जिंदगी पर इंपैक्ट पड़ा है। लेकिन इस सब की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? ये पूरे देश के भविष्य के लिए एक सवाल है। ये सवाल है उन लाखों बच्चों का जो चाहते हैं कि हर एक इंसान को फेयर और इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले। चलिए समझते हैं इस स्कैम के बारे में स्टार्टिंग से।
सॉरी मम्मी पापा, पर मैं किसी चीज़ के लायक नहीं हूँ।
लेकिन इस बार हम हार्डवर्क कर रहे थे, बट फिर भी कोई रिजल्ट नहीं आया।
कि नीट का मेंटल प्रेशर हद से ज़्यादा हो
कि नीट का एग्जाम कंडक्ट करने वाली संस्थान ध्यान दें कि इस बार विशाल चौरसिया जेल में भी रह के नीट कर लेगा।
ट्रांसपेरेंट होता है, आप खुद से आके बताइए।
नरेंद्र मोदी जी चुप्पी छोड़ो।
सबसे पहले नीट को समझते हैं। National eligibility cum entrance test यानी नीट एक nation wise medical entrance exam है। 2016 में इसकी शुरुआत की गई थी। इससे पहले AIPMT या all Indian pre medical test हुआ करता था और अलग-अलग स्टेट्स भी स्टेट लेवल पर एग्जाम कंडक्ट किया करती थी। साल 2016 से 2018 तक इसे सीबीएसई ने ऑर्गेनाइज करवाया और 2019 से NTA ऑर्गेनाइज करा रही है। ये एग्जाम 3 घंटे 20 मिनट का होता है, यानी टोटल में 200 मिनट। पेपर पूरा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाला होता है। OMR सीट में आंसर्स फिल किए जाते हैं। 4 सब्जेक्ट होते हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी और बॉटनी। हर सब्जेक्ट में 50 क्वेश्चंस होते हैं, जिनमें से मैक्सिमम 45 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं, यानी टोटल में 180 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। हर सही आंसर के लिए 4 मार्क्स मिलते हैं और गलत आंसर के लिए माइनस वन। यानी अगर आपके 180 के 180 आंसर ठीक हैं तो आपको 720 मार्क्स मिलेंगे, और अगर आप 179 ही अटेम्प्ट करके आ रहे हो तो आपको मैक्सिमम 716 मार्क्स मिल सकते हैं। और अगर आपके 180 में से एक आंसर गलत हो जाता है तो आपको मैक्सिमम 715 मार्क्स मिल सकते हैं। इसका मतलब यह है कि 720 मार्क्स के बाद आपको 716 ही मिल सकते हैं, इस बीच में आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिल सकता। लेकिन इस साल के एग्जाम में कुछ ऐसा देखने को मिला जिसने सभी को सोचने पर मजबूर कर दिया। पर जब स्टूडेंट्स ने और टीचर ने डीपली रिजल्ट को देखा तो उन्हें बहुत सी प्रॉब्लम्स नजर आई। सबसे पहली प्रॉब्लम कि 67 बच्चे टॉप कर गए, जो आज से पहले कभी नहीं हो पाया। दूसरी प्रॉब्लम, 8 टॉपर्स ऐसे थे जो एक ही सेंटर से बिलोंग करते थे। और तीसरा, कुछ ऐसे मार्क्स मिले जो मैथमेटिकली पॉसिबल नहीं है, जो मैंने अभी आपको पहले भी बताया कि 720 के बाद आपको 716 ही मार्क्स मिल सकते हैं, लेकिन इस साल 719 और 718 भी दिए गए। और इस सबसे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम निकल कर आई, इस साल का कट ऑफ बहुत हाई चला गया। पहली बार नीट की हिस्ट्री में इतना हाई कट ऑफ गया है और हर एजुकेशनलिस्ट का यह मानना है कि पेपर इतना भी आसान नहीं था कि कट ऑफ इतनी हाई चली जाए, और आसान होता भी तो 4-5 मार्क्स ही ऊपर नीचे हो सकते थे, 25 मार्क्स नहीं। चलो मैं ये भी नहीं बोल रहा कि बच्चों ने मेहनत नहीं करी होगी, सब बच्चे मेहनत कर रहे होंगे, दिन रात पढ़ भी रहे होंगे, लेकिन ये बात सच में सोचने वाली है कि 67 बच्चों में से 6 बच्चे कैसे एक सेंटर से टॉपर बन गए और साथ ही 719 और 718 मार्क्स कैसे दिए गए? इसके पीछे का लॉजिक सच में मुझे समझ में नहीं आया। 5 मई को जब ये एग्जाम कंडक्ट करवाया था उसके दो दिन बाद ही यानी कि 7 मई को पटना पुलिस paper leak के मामले में तेरह लोगों को अरेस्ट करती है। ये मामला अभी कोर्ट में चल रहा है। उस टाइम भी ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था और लोगों ने दरखास्त की थी कि आप रिजल्ट को आउट मत करने दीजिए, लेकिन रिजल्ट फिर भी आउट हो गया और रिजल्ट के बाद धांधलेबाजी की बू साफ देखी गई और उसके बाद ही ये शक गुस्से में बदल गया। हजारों बच्चे आज सड़क पर हैं और NTA से जवाब मांग रहे हैं और इन प्रोटेस्टों को देखकर 6 जून को नीट प्रेस रिलीज के थ्रू अपना क्लैरिफिकेशन देता है। सबसे पहले कट ऑफ को लेकर बोलते हैं कि एग्जाम के कॉम्पिटिटिव नेचर की वजह से इस साल हाई परफॉर्मेंस स्टूडेंट की वजह से कट ऑफ भी हाई हो गई। इसमें हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? NTA का यह कहना था कि फिजिक्स का एक क्वेश्चन गलत सेट हुआ था, ओल्ड एनसीईआरटी और New एनसीईआरटी में गलत जवाब था, इसीलिए आंसर की को रिवाइज किया गया था। इसीलिए 67 में से जो 44 बच्चे हैं उनको परफेक्ट स्कोर मिला। NTA के मुताबिक जो बच्चों को 719 और 718 मिले हैं उसके पीछे का कारण है कि हाई कोर्ट में कुछ पेटिशंस डाले गए थे और कुछ एग्जाम सेंटर्स में एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से स्टूडेंट्स का टाइम बर्बाद हो रहा था। पेपर लेट उनको मिला या गलत पेपर मिला और इस लॉस्ट टाइम को कंपनसेट किया गया है NTA के द्वारा ग्रेस मार्क्स देकर। NTA ने 2018 का सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है उसका सहारा लिया कि अगर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में लॉस ऑफ टाइम होता है तो एक सेट फॉर्मूला के थ्रू नॉर्मलाइजेशन किया जा सकता है, यानी ग्रेस मार्क्स दिए जा सकते हैं। मगर जब स्टूडेंट्स और टीचर ने इस जजमेंट को डिटेल में पढ़ा तो उनका शक और ज्यादा गहरा हो गया, क्योंकि ये जजमेंट सी लेट एग्जाम के लिए है और साफ तरीके से कहा गया है कि ये जजमेंट को admission to education institute other than medical and engineering के लिए बनाया गया है। लगता है NTA वाले अपने आप को बचाने के चक्कर में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट ठीक से पढ़ना ही भूल गए। अब यहाँ बहुत से बच्चों की डिमांड है कि इस पेपर को फिर से कराया जाए, लेकिन फिर उन स्टूडेंट्स का क्या जिन्होंने सालों तक मेहनत की और अच्छी रैंक लेकर आए। और कुछ स्टूडेंट्स और एजुकेटर्स चाहते हैं कि एक हाई लेवल इंडिपेंडेंट कमेटी को बनाया जाए जो मामले की अच्छे से जांच करे। लेकिन एक शॉकिंग बात आप जानते हो, इससे कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, क्योंकि ये paper leak का पहला केस नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट में दिखाया कि पिछले पांच सालों में इकतालीस केस हो चुके हैं, जिसकी वजह से एक करोड़ चालीस लाख स्टूडेंट्स पर इंपैक्ट पड़ा है। राजस्थान और यूपी में टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट लीक हुआ। कर्नाटका, उत्तर प्रदेश और आसाम में पुलिस की भर्तियों में भी paper leak देखने को मिला। तेलंगाना में इंजीनियर रिक्रूटमेंट एग्जाम में कहीं पे एग्जाम से पहले व्हाट्सएप पर पेपर सर्कुलेट होता है। कई स्टेट्स एम्प्लॉय से चुरा कर पेपर को बांटना शुरू कर दिया और कहीं किसी ने सर्वर को हैक करके पेपर निकाल लिया। बच्चों का फ्यूचर पूरी तरह से बर्बाद हो रहा है, लेकिन कोई स्ट्रिक्ट एक्शन नहीं।
जनवरी 2023 की बात है, Bihar staff selection commission aspirants के paper leak के चलते पटना में छात्रों ने धरना किया तो उन पर पुलिस ने लाठी बरसाई। अब आप क्या है, अपने फ्यूचर के लिए स्टैंड कर सकते हो? और इस चीज में अगर सबसे ज्यादा नुकसान देखने को मिला है तो वो गरीब स्टूडेंट्स का देखने को मिला है। अमीर लोगों का क्या है, अगर नहीं भी हुआ एडमिशन तो कहीं ना कहीं प्राइवेट कॉलेज में डाल देंगे, मैनेजमेंट कोटा से एडमिशन ले लेंगे या फिर अपने बच्चे को पढ़ने के लिए फॉरेन भेज देंगे। तो यहाँ जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहा है वो मिडिल वर्ग का इंसान कर रहा है और इसके अगेंस्ट कुछ ना कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए। लेकिन आज हमारे देश में हर एक चीज का फैसला जो ले रहा है ना वो सुप्रीम कोर्ट ही ले रहा है। सुप्रीम कोर्ट के अलावा तो कहीं चीजें बाहर सॉल्व ही नहीं होती। इस केस को भी सुप्रीम कोर्ट में पहुंचाया गया और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम एक काम करते हैं, जितने भी बच्चों ने हाई कोर्ट में पिटीशन डाली थी उन लोगों के हम क्या करते हैं, री एग्जाम करा देते हैं। लेकिन यह सोच कर देखिए सिर्फ एक ही ऐसा एग्जाम सेंटर नहीं होगा जहां टाइम खराब किया गया हो बच्चों का। इन सभी चीजों के अगेंस्ट एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की बहुत जरूरत है, नहीं तो बच्चों का जीवन ऐसे ही खराब होता रहेगा। आज हमारे देश में इस पूरे सिस्टम का चेंज होना बहुत जरूरी है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और अगर आप ऐसी ही वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।